जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army notes पर। दोस्तों, indian army की तैयारी कर रही है हमारे फौजी भाइयों ने हमें मैसेज करके पूछा है कि आर्मी का पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आता है या नहीं, और उसमें negative marking होती है या नहीं। सर, इसके बारे में आप हमें सेशन पार्ट वाइज दो तीन क्वेश्चन आंसर प्रत्येक टॉपिक से एक वीडियो बनाकर दिखाओ, हूबहू आर्मी के पेपर जैसा जिसे देखने पर लगे कि ऐसा ही आता है indian army का पेपर। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस वीडियो में बिल्कुल ऐसा ही पेपर बनाया है हमने जैसा आर्मी के पेपर में आता है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखे बिना स्किप किए हुए। और अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि दोस्तों आपके एक लाइक, शेयर और कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम कैसा कर रहे हैं या नहीं। ओके दोस्तों, अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं, बने रहिए हमारे वीडियो के अंत तक। जी हाँ दोस्तों, ये जो पेज है दोस्तों, ये आपका जो पेपर होगा उसका फर्स्ट पेज होगा, बिल्कुल ऐसा ही देख लीजिए आप। दोस्तों इसका तीन नंबर पॉइंट का ए ऑप्शन है, प्रत्येक सही उत्तर के लिए दो अंक दिए जाएंगे, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। बी ऑप्शन है, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए पॉइंट पाँच अंक का काटा जाएगा, बिल्कुल सही है दोस्तों। माइनस मार्किंग जो आपकी नेगेटिव होती है वो पॉइंट पाँच अंक काटा जाएगा अगर आपने एक क्वेश्चन का गलत जवाब दिया है तो ये भी बिल्कुल सही बात है दोस्तों। उत्तर न लिख ले या खाली छोड़ने पर दोस्तों जीरो अंक दिया जाएगा, इसलिए आपको अगर क्वेश्चन आता है तो उसे खाली छोड़ के नहीं आना है दोस्तों, वो आपको करके आना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप ये देख लीजिए आराम से किस तरह से आता है ये पेपर। सारे पॉइंट्स दोस्तों आप इन्हें रीडिंग मार लीजिए। उसके बाद है दोस्तों देखो O M R sheet, O M R sheet उत्तर पुस्तिका परीक्षा केंद्र द्वारा उपलब्ध करवाई जाएगी। ये देखो दोस्तों, आपको कहीं से लेकर नहीं जाना है, बिल्कुल ओ एम आर शीट आपको वहीं उपलब्ध करवाई जाएगी। इसके बाद देखो दोस्तों, आपका जो पेपर है वो बिल्कुल इस तरह से आएगा। इसका दो दोस्तों सेशन फर्स्ट है वो जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञान का आएगा दोस्तों। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, what is full form of RTI. RTI का पूरा नाम क्या है? आपके बीच दोस्तों चार ऑप्शन है, इनमें से आपको सही आंसर को चुनना है और ओ एम आर शीट में टिक लगाना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा, सूचना का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल विश्व कप 2018 का आयोजन कहाँ पर हुआ? दोस्तों ये बताना है। ऑप्शन ए है चीन, B Brazil, C France, D रूस। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा, ये रूस में हुआ था दोस्तों। और इस फुटबॉल विश्व कप 2018 के बारे में दोस्तों मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण तथ्य भी बता देता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आप अपने नोट्सों में नोट कर लेना।
दोस्तों 2018 का फीफा विश्व कप इसका इक्कीसवां, ये इक्कीसवां संस्करण था। चौदह जून 2018 से 15 जुलाई 2018 के बीच ये रूस में एक अंतर्राष्ट्रीय पुरुष फुटबॉल टूर्नामेंट था। दोस्तों रूस ने इस खेल की मेज़बानी प्रथम बार की थी। इसका जो फाइनल है दोस्तों वो फ्रांस और क्रोएशिया के बीच हुआ था। फ्रांस है वो उसमें विजेता रही थी और क्रोएशिया है वो उपविजेता रही थी। फ्रांस ने है दोस्तों अभी तक अपने दो किताब अपने नाम कर लिए हैं। फीफा विश्व कप की शुरुआत है दोस्तों वो 1930 में हुई थी। सबसे ज़्यादा खिताब जीतने वाला देश है दोस्तों ब्राज़ील, जिसने पांच खिताब अपने नाम कर लिए हैं। और 2022 का फुटबॉल विश्व कप है दोस्तों, फीफा वर्ल्ड कप है, ये कतर में आयोजित होगा। ये कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट तथ्य थे दोस्तों जो हमें हमने आपको बता दिए हैं, ये आप अपने नोट्सों में नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी रक्षा मंत्री, ऑप्शन सी राष्ट्रपति, ऑप्शन डी विदेश मंत्री। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी होगा इसका दोस्तों सही आंसर। नेक्स्ट सेशन है दोस्तों ऑप्शन बी सामान्य विज्ञान का आएगा दोस्तों, जनरल साइंस के ये क्वेश्चन आएंगे। इसके अंदर इसका फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सात, दो, छः, पाँच। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा, सात होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स किसके द्वारा फैलता है? Option A protozoa, option B bacteria, option C विषाणु, ऑप्शन डी फंगस। तो दोस्तों एड्स है ये वायरस जनित रोग है, ये विषाणु के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं दोस्तों? काली बर्फ, भारी बर्फ, शुष्क बर्फ या बर्फ। तो दोस्तों इसको शुष्क बर्फ कहते हैं, ड्राई आइस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये सेशन सी है दोस्तों, मैथमेटिक्स के देख लो आप किस तरह से क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। हमने ये सोल्व तो नहीं करवाए क्योंकि वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगा, इसलिए इसका सात नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, एक हज़ार तीन की पावर जीरो है, इसका मान आपको बताना, ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, आप सोल्व कर लेना। ठीक है, ऑप्शन इनमें जो आपको राइट लगे वो आप अपने आप सोल्व कर लेना। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों, बीस, पैंतीस और पैंतालीस का महत्तम समापवर्त्य निकालो। क्वेश्चन नंबर नौ है, तिरपन के कक्षा में जया का पांचवा स्थान है, कक्षा के अंत से जया का कौन सा स्थान होगा? ऑप्शन आपके सामने है, आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर लेना वीडियो को देखने के बाद। सेशन डी दोस्तों, आपका जो पार्ट डी आएगा वो तर्क शक्ति, लॉजिकल रीजनिंग दोस्तों, रीजनिंग से आएगा आपका, मेंटेबिलिटी के क्वेश्चन आएंगे इसके अंदर। इसका दस नंबर का क्वेश्चन दोस्तों आप देख लो किस तरह से आएगा। ऑप्शन ग्यारह, ये सॉरी क्वेश्चन ग्यारह देख लो दोस्तों, क्वेश्चन बारह देख लो दोस्तों। एक लड़की अपने घर से निकलती है, पहले तीस मीटर उत्तर दिशा की ओर चलने के बाद वह तीस मीटर पश्चिम दिशा की ओर जाती है, उसके बाद वह तीस मीटर दक्षिण दिशा की ओर जाती है, अंततः वह अपने घर की ओर मुड़ जाती है। अब वह किस दिशा में चल रही है? वीडियो पूरा देखने के बाद इस क्वेश्चन को दोस्तों आप सोल्व कर लेना।
ओके दोस्तों, आज का वीडियो था उसमें हमने आपको संपूर्ण जानकारी बता दी है कि indian army का पेपर है वो किस तरह से आता है, किस लैंग्वेज में आता है और इसमें negative marking कितनी होती है। तो हमारा वीडियो अगर दोस्तों आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक, दोस्तों को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।